हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं how to use lancing device. तो Lancing Device का यूज़ सीखने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि Lancing Device यूज़ क्यों करते हैं। तो जो Lancing Device है उसको हम लोग अपने जो उंगलियां हैं, फिंगर्स है, उसमें से ब्लड निकालने के लिए करते हैं, ताकि हम लोग ब्लड शुगर लेवल चेक करना हो या फिर आपको ब्लड ग्रुप चेक करना हो या फिर आपको ब्लड क्लॉटिंग टाइम वगैरह चेक करना हो, उसके लिए ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें एक लैंसेट होता है जिससे हम लोग अपना जो निडल है उसको प्रिक करते हैं ताकि वो एकदम ज़्यादा प्रिक ना हो, जिससे बहुत ज़्यादा आपका ब्लड निकल जाए। तो एक ऑप्टिमाइज्ड प्रिकिंग होता है। So let's see how to use this lancet device. अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि हमें अपने उंगलियों से या फिर फिंगर से ब्लड निकालना है ताकि वो ब्लड हम लोग यूज़ कर पाएँ ब्लड शुगर लेवल डिटरमाइन करने के लिए या फिर ब्लड ग्रुप डिटरमाइन करने के लिए या फिर ब्लड क्लॉटिंग टाइम डिटरमाइन करने के लिए, किसी भी चीज़ के लिए हम लोग उसको यूज़ करना होगा। तो ब्लड कैसे निकालना है, तो यूजुअली हमारे पास ये एक लैंसेट होता है, इससे हम लोग प्रिक करते हैं तो ब्लड निकलता है। और यदि आप एक्सपर्ट नहीं है तो इसमें क्या होता है कि कई बार आप इसको लेकर के ऐसे कम प्रिक कर देते हैं तो ब्लड ही नहीं निकलता, और कई बार ज़्यादा प्रिक कर देते हैं तो ब्लड तो निकलता है बट वो दर्द होता है लॉन्ग टाइम तक के, ठीक है। तो इसलिए इसके लिए एक Lancing Device होता है, इसमें हम लोग ये लैंसेट को फिट कर देते हैं और इसमें हम लोग को कितना प्रिक करना है वो ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। 0 1 2 3 4 5 इस तरीके से अलग अलग लेवल है। 0 मीन्स कम प्रिक करेगा, 1 मीन्स उससे ज़्यादा, 2 मीन्स उससे ज़्यादा और 5 मीन्स सबसे ज़्यादा। तो ये लैंसेट डिवाइस है, इसको पहले हम लोग ओपन कर लेते हैं, इसको पहले हम लोग सेट कर लेते हैं। तो मैंने मान लो इसको 3 में सेट कर दिया है। अब इसको हम ऐसे ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर ये जो Lancing Device है ना, जब इसमें हम लोग इसको इस तरीके से फिट करते हैं, ये जो है ना ये ग्रूव्स टाइप का बना हुआ है, इसमें जब ये फिट होता है इस तरीके से, उसके बाद इसको ये अंदर की तरफ ऐसे प्रेस करना है। ये देखो ये है, इसको अंदर की तरफ प्रेस करना है, तब तक प्रेस करना है कि जब ये जो बटन है ये ऊपर ना उठ जाए। ये देखो ये ऊपर उठ गया, तभी ये काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। फिर बहुत लोग को लगता है कि हमारा लैंसेट ख़राब है या फिर Lancing Device ख़राब है, तो ऐसा कुछ नहीं होता, आपको यूज़ करने नहीं आता है प्रॉपरली, ठीक है। तो ऐसा किए, अब इसको प्रेस करेंगे तो ये आगे जाएगा। तो ये इस तरीके से इसको रखना है, ये इस तरीके से अब ये फिट हो गया है। अब उसके बाद ये सामने का जो है जिसमें निडल रहता है इसका, इसको हमें ऐसे खींच करके ओपन कर देना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये निडल है, ये यहाँ पर एक, ठीक है, सुई जैसा है। अब इसको टाइट कर देंगे इस तरीके से। टाइट करने के बाद ये हमारा जो लैंसेट डिवाइस है उसको अपने उंगली में लगाएंगे और यहाँ पर एक जो बटन है उसको प्रेस करेंगे तो ये क्या कर देगा, इसको प्रिक कर देगा। उतना ही प्रिक करेगा जहाँ जितना हमने यहाँ पर सेट किया हुआ है, ठीक है। तो यूजुअली आपको ये वाला फिंगर या फिर मिडिल फिंगर यूज़ करना होता है और आपका ये जो फिंगर्स है वो क्लीन होना चाहिए और ड्राई होना चाहिए, अदरवाइज कंटामिनेशन होगा तो आपको इन्फेक्शन वगैरह हो सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ का ध्यान रखना है। तो मैं इसको इस तरीके से रख दिया और थोड़ा सा प्रेस कर दिया, दबा दिया मीन्स अपने उंगली में, उसके बाद फिर इसको दबा दूंगा तो ये देखो प्रिक हो गया ये, ठीक है, अच्छे से। तो इसमें डरना नहीं है, घबराना नहीं है हमें। और उसके बाद जैसे इसको थोड़ा सा ऐसे प्रेस करोगे तो ये आ जाएगा। अब हमारे पास ये ग्लूकोमीटर है। ग्लूकोमीटर में हम लोग इस तरीके से हल्का सा टच करेंगे तो ये अपने आप ब्लड उसको खींच लेगा और पाँच सेकंड के अंदर में रिजल्ट दे देगा। तो ये देखो जो मेरा ब्लड शुगर लेवल आ रहा है that is 96 milligram per decilitre, means जो मेरा 100 ml ब्लड है उसमें 96 mg शुगर लेवल है, मीन्स ग्लूकोज है, तो मेरा बिल्कुल भी नॉर्मल है। उसके बाद फिर जैसे आपका ये ब्लड है उसको आप कॉटन से, साफ कॉटन से उसको पोंछ लीजिए और उसके बाद फिर आप ऐसे ही रखेंगे तो ब्लीडिंग है वो बंद हो जाएगा, ठीक है। और मीनवाइल जो आपका ये, ये जो Lancing Device में ये जो प्रिक करने के लिए नीडल है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Lancets बोलते हैं, इसको प्रॉपरली ऐसे वापस लगा देना है। इसको एक ही बार यूज़ करना है, दोबारा आपको यूज़ नहीं करना है। तो इस तरीके से हम लोग लैंसेट यूज़ करते हैं। आई होप आपको लैंसेट डिवाइस यूज़ करना आ गया होगा। वैसे ये बहुत सिंपल है बट फिर भी बहुत लोगों को नहीं पता होता, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। Thank you so much.